आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। भोपाल, इंदौर, बुरहानपुर, खंडवा सहित दस जिले रेड जोन में शामिल, बाकी पूरा प्रदेश ग्रीन जोन में, जनजीवन होगा सामान्य। प्रदेश में काफी हद तक कोरोना पर नियंत्रण, मुख्यमंत्री ShivrajSinghChouhan ने कहा रिकवरी रेट बढ़कर छियालीस प्रतिशत हुआ। पिछले एक हफ्ते में बड़वानी के बिजासन घाट से एक हजार से ज्यादा बसों के जरिए छियालीस हजार श्रमिकों को उनके गृह राज्य निःशुल्क भेजा गया। और बालाघाट के एक शख्स ने पेश की मिसाल, पिता की तेरहवीं का खाद्यान्न गरीबों की मदद के लिए दान किया। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में लॉकडाउन चार के अंतर्गत सभी जिलों को दो जोन रेड और ग्रीन में बांटा गया है। मुख्यमंत्री ShivrajSinghChouhan ने कल शाम दूरदर्शन के माध्यम से प्रदेश की जनता को संबोधित करते हुए इसकी घोषणा की। श्री चौहान ने बताया कि रेड जोन के अंतर्गत इंदौर, उज्जैन जिले का संपूर्ण क्षेत्र, भोपाल, बुरहानपुर, Jabalpur, खंडवा और देवास के नगर पालिका निगम तथा मंदसौर, नीमच, धार और कुक्षी के नगर पालिका क्षेत्र होंगे। बाकी सभी जिलों को ग्रीन जोन में रखा गया है। मुख्यमंत्री ने बताया कि रेड जोन के अंतर्गत मोहल्ले की दुकानें, स्टैंड अलोन दुकानें, रहवासी परिसर की दुकानें और बाजारों में स्थित आवश्यक वस्तुओं की दुकानें खुली रहेंगी।
कंटेनमेंट एरिया में कोई उद्योग संचालित नहीं होंगे, परंतु इनके बाहर सभी स्थानों पर उद्योग संचालित किए जा सकेंगे। स्कूल, कॉलेज, कोचिंग, प्रशिक्षण संस्थान, होटल, रेस्टोरेंट, हॉस्पिटैलिटी सेवाएं, cinema hall, shopping malls, gym, swimming pool, मनोरंजन पार्क, थिएटर्स, ऑडिटोरियम, सामुदायिक कार्यक्रम, सभी प्रकार के सामाजिक, राजनीतिक, खेलकूद संबंधी मनोरंजन, अकादमिक आयोजन और बड़ी सभाएं प्रतिबंधित रहेंगी। सभी धार्मिक स्थल, पूजा स्थल और धार्मिक सभाएं नहीं होंगी। शाम सात बजे से लेकर सुबह सात बजे तक लोगों का आगमन पूरी तरह से प्रतिबंधित रहेगा। ये ग्रीन जोन में भी और रेड जोन में भी।
श्री चौहान ने कहा कि प्रदेश में हम काफी हद तक कोरोना को नियंत्रित करने में सफल हुए हैं। कोरोना प्रकरणों के दोगुना होने की दर एक अप्रैल को तीन दिन थी, जो कि एक मई को बढ़कर चौदह दिन हो गई। वर्तमान में ये दर सत्रह दिन से थोड़ा ज्यादा है, जो जल्द ही बीस दिन हो जाएगी। वहीं रिकवरी रेट अब छियालीस प्रतिशत से ज्यादा हो गया है।
Madhyapradesh में कोविड संक्रमित मरीजों के स्वस्थ होने की दर रिकवरी रेट दिनांक एक मई 2020 को उन्नीस दशमलव जीरो तीन प्रतिशत थी, जो दिनांक 18 मई को बढ़कर छियालीस प्रतिशत से भी अधिक हो गई। लेकिन संकट अभी टला नहीं है, खतरा भी है, सावधान रहने की जरूरत है।
मुख्यमंत्री के इस संदेश का पुनः प्रसारण आज सुबह ग्यारह बजे सभी क्षेत्रीय News चैनल्स पर होगा। देश में कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या एक लाख से ज्यादा हो गई है। हालांकि कोविड नाइन्टीन रोगियों के ठीक होने की दर भी बढ़कर अड़तीस दशमलव दो नौ प्रतिशत हो गई है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने कहा है कि कोविड नाइन्टीन संक्रमण से कुल छत्तीस हजार आठ सौ चौबीस रोगी स्वस्थ हो गए हैं, जबकि तीन हजार उनतीस लोगों की मृत्यु हुई है। प्रत्येक एक लाख की आबादी पर भारत में संक्रमित लोगों की संख्या करीब सात दशमलव एक रही है, जबकि विश्व में एक लाख की आबादी पर लगभग साठ लोग संक्रमित हैं। प्रदेश में सबसे ज्यादा संक्रमित इंदौर में पिछले 24 घंटों के दौरान बहत्तर नए कोरोना प्रभावित मिले हैं। इसके साथ ही जिले में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की संख्या दो हजार छह सौ सैंतीस तक पहुंच गई है। वहीं दो और मरीजों की मृत्यु होने से कोरोना संक्रमण से मरने वालों की तादाद एक सौ तीन हो गई है। जिले में फिलहाल एक हजार तीन सौ छिहत्तर कोरोना संक्रमितों का उपचार जारी है। इधर भोपाल में कल 19 नए मामले सामने आए हैं। इन्हें मिलाकर जिले में संक्रमितों की संख्या एक हजार अड़तीस हो गई है। Gwalior में कल 400 में से आठ पॉजिटिव प्रकरणों का पता चला है। कलेक्टर कौशलेन्द्र विक्रम सिंह ने बताया है कि पॉजिटिव पाए गए तीन व्यक्ति डबरा से और पांच अन्य व्यक्ति हैं जिनकी ट्रैवल हिस्ट्री पता चली है।
टोटल आठ केस पॉजिटिव पाए गए हैं। इनमें से तीन केस डबरा के हैं जो कॉन्टैक्ट हिस्ट्री के हैं। इसके अलावा रिमेनिंग केसेज हैं वो ट्रेवल हिस्ट्री के हैं और एक व्यक्ति जो है जो पहले लखनऊ में कोरोना पॉजिटिव पाया गया था उससे जुड़े हुए हैं। इस प्रकार टोटल।
उधर खंडवा में कल 21 नए संक्रमितों का पता चला है। सतना से हमारे संवाददाता ने बताया है कि मझगवां के हरदी में एक युवक कोरोना संक्रमित पाया गया है, जिससे जिले में कोरोना संक्रमितों की संख्या नौ हो गई है। मुरैना में कोरोना पीड़ित गर्भवती महिला के चार और परिजन संक्रमित हो गए हैं। पोरसा के लोलकी गांव में अहमदाबाद से आए दंपत्ति के पंद्रह परिजनों में से कुल ग्यारह लोग कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। कल Jabalpur के लिए राहत भरी खबर रही, जहां सभी छप्पन रिपोर्ट्स नेगेटिव मिली हैं। उज्जैन में कल कोरोना से संक्रमित 21 नए मरीजों के साथ अब प्रभावितों की संख्या बढ़कर तीन सौ बासठ हो गई है। उमरिया जिले में कोरोना संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आए बत्तीस लोगों में इकतीस रिपोर्ट नेगेटिव आई है। वहीं एक के दोबारा सैंपल भेजने की सलाह दी गई है। खरगोन में कल दो अलग अलग रिपोर्ट में पंद्रह और नए मरीजों का पता चला है। इससे संक्रमितों की संख्या यहां पर एक सौ चौदह हो गई है। अलीराजपुर कलेक्टर सुरभि गुप्ता ने लोगों से नियमों का पालन करने की अपील की है।
दिनांक तीन मई से जिले में सोशल डिस्टेंसिंग के नॉर्म्स का पालन करते हुए कई आर्थिक गतिविधियों को संचालित करने की अनुमति दी गई है, परंतु यह खेद का विषय है कि कई लोगों के द्वारा सोशल डिस्टेंसिंग के निर्धारित मापदंडों का पालन नहीं किया जा रहा है। लोग बिना मास्क लगाए बाजार में घूम रहे हैं, दुकानों पर अनावश्यक भीड़ इकट्ठी हो रही है, यहाँ तक कि कई माता पिता अपने छोटे छोटे बच्चों को लेकर बाजार में जा रहे हैं। ध्यान रखिए, ऐसा करके ना सिर्फ आप अपनी बल्कि अपने परिजनों और कई अन्य लोगों के जीवन को खतरे में डाल रहे हैं।
राज्य में कोविड नाइन्टीन के बढ़ते मरीजों की संख्या के बीच अब तक करीब ढाई हजार लोग स्वस्थ हो चुके हैं। भोपाल के चिरायु अस्पताल से अट्ठाईस मरीज स्वस्थ होकर घर लौटे। आज भी यहां से उनतालीस लोगों को छुट्टी दी जाएगी। उधर खंडवा जिले में पांच मरीजों ने कोरोना पर विजय हासिल की है। इसके अलावा एक अन्य मरीज की इंदौर के औरोबिंदो हॉस्पिटल से छुट्टी हुई। Jabalpur में कल छह मरीज कोरोना से जंग जीतकर घर पहुंचे। खरगोन में कल उन्नीस लोगों ने कोरोना पर जीत हासिल की। जिले में अब तक एक सौ चौदह में से बयासी लोग पूरी तरह स्वस्थ हो चुके हैं।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या AIR news ऐप पर भी ये समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। लॉकडाउन के मद्देनजर महाराष्ट्र से बड़ी संख्या में उत्तर प्रदेश और बिहार जाने के इच्छुक श्रमिक बिजासन घाट से Madhya Pradesh की सीमा में प्रवेश कर रहे हैं। बारह मई से अभी तक राज्य सरकार ने एक हजार बयालीस बसों के माध्यम से छियालीस हजार आठ सौ नब्बे श्रमिकों को उनके गृह राज्य तक निःशुल्क भेजा है। आधिकारिक जानकारी के अनुसार कल सुबह छह बजे से शाम चार बजे तक दो सौ तेईस बसों के माध्यम से दस हजार से अधिक श्रमिकों को बसों के माध्यम से उनके गंतव्य स्थल के लिए रवाना किया गया। साथ ही श्रमिकों की स्क्रीनिंग, काउंसलिंग कर रूट चार्ट के अनुसार बसों के माध्यम से उन्हें भेजा जा रहा है। इस दौरान मजदूरों के भोजन पानी की व्यवस्था भी निःशुल्क की जा रही है। बालाघाट जिले में कोरोना महामारी संकट के दौरान आम जन गरीबों, पीड़ितों और असहायों की मदद के लिए स्वप्रेरणा से आगे आ रहे हैं और जिला प्रशासन द्वारा बनाए गए खाद्यान्न बैंक में खाद्य सामग्री का दान कर रहे हैं। ऐसे ही एक दानदाता हैं शरद सिंह ठाकुर, जिन्होंने पिता की तेरहवीं का कार्यक्रम न कर खाद्यान्न बैंक में खाद्य सामग्री का दान कर उदाहरण प्रस्तुत किया है। हमारे संवाददाता से बातचीत में शरद सिंह ठाकुर ने बताया कि लॉकडाउन के कारण भीड़ एकत्रित नहीं होने देने के नियम का पालन करना जरूरी था, इसीलिए उन्होंने अपने स्वर्गीय पिता की स्मृति में खाद्यान्न बैंक को गरीबों और असहायों की मदद के लिए खाद्य सामग्री का दान किया है। कोरोनासंक्रमण के कारण इंदौर के पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी की बिजली बिल वसूली प्रक्रिया प्रभावित हुई है। कंपनी के प्रबंध निदेशक विकास नरवाल ने बताया कि कंपनी के कार्यक्षेत्र के सभी पंद्रह जिलों में राजस्व बढ़ाने के लिए विशेष योजना बनाई गई है। इसके तहत ग्रामीण और चुनिंदा शहरी क्षेत्रों में युवा दुपहिया वाहनों के माध्यम से घर घर जाकर बिजली बिल की राशि लेंगे। इसके लिए नियुक्त युवा बिजली कंपनी के ऐप के अनुसार बिल राशि लेकर उपभोक्ताओं को ई रसीद भी देंगे। श्री नरवाल ने बताया कि इस योजना से संबंधित क्षेत्र के युवाओं को रोजगार भी मिल सकेगा।
माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा सत्र 2019-20 की प्रारंभिक शिक्षा में पत्रोपाधि पाठ्यक्रम डीएलएड नियमित प्रथम और द्वितीय वर्ष की दो जून से होने वाली परीक्षा आगामी आदेश तक के लिए स्थगित कर दी गई है। कोविड नाइन्टीन के संक्रमण और देशव्यापी लॉकडाउन के कारण ये निर्णय लिया गया है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मंडला में कल संकट प्रबंध समिति की बैठक में केंद्रीय इस्पात राज्य मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते ने कहा कि कोविड नाइन्टीन से बचने शासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों का पालन नहीं करने वाले व्यक्तियों पर सख्त कार्रवाई की जाए। नर्मदापुरम संभाग आयुक्त रजनीश श्रीवास्तव ने स्थानीय उत्पादों को प्रोत्साहित करने और उनकी खपत बढ़ाने के लिए संभाग के तीनों जिलों हरदा, बैतूल और होशंगाबाद के उद्योग महाप्रबंधकों से आवश्यक कदम उठाने को कहा है। बालाघाट कलेक्टर ने कहा है कि नमक की कमी अफवाह फैलाने वालों पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। सिंगरौली कलेक्टर की पहल पर देर रात सोलह रुपये प्रति क्यूबिक तय किया गया है रेत का दर। छिंदवाड़ा में अब तक पंद्रह राज्यों से दो हजार तीन सौ नवासी प्रवासी मजदूर जिले में वापस आए हैं। रायसेन कलेक्टर ने नागरिकों से कोविड नाइन्टीन संक्रमण के लक्षण तुरंत बताने की अपील की है और आगरमालवा जिले में कृषि वैज्ञानिकों ने टिड्डी दल से फसलों को बचाने के लिए जरूरी निर्देश का पालन करने को कहा है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। भोपाल, इंदौर, बुरहानपुर, खंडवा सहित दस जिले रेड जोन में शामिल, बाकी पूरा प्रदेश ग्रीन जोन में, जनजीवन होगा सामान्य। प्रदेश में काफी हद तक कोरोना पर नियंत्रण, मुख्यमंत्री ShivrajSinghChouhan ने कहा रिकवरी रेट बढ़कर छियालीस प्रतिशत हुआ। पिछले एक हफ्ते में बड़वानी के बिजासन घाट से एक हजार से ज्यादा बसों के जरिए छियालीस हजार श्रमिकों को उनके गृह राज्य निःशुल्क भेजा गया। और बालाघाट के एक शख्स ने पेश की मिसाल, पिता की तेरहवीं का खाद्यान्न गरीबों की मदद के लिए दान किया। इस बुलेटिन में इतना ही। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए आकाशवाणी। नमस्कार।